हेलो एवरीवन, कैसे हो आप सभी? तो आज मैं रेसिपी लेके आई हूँ सरगी वाली रेसिपी, जो कि सरगी में ये खाई जाती है और इसके साथ इसको खाने से पूरा दिन हमें ना प्यास लगेगी और ना ही हमें भूख लगेगी। तो बिल्कुल आसान सी रेसिपी है, मैं आपके साथ शेयर करूँगी और मुझे आप बताइएगा क्या आप भी इसी तरह इस रेसिपी को सरगी में बनाते हैं। तो ये साथ में मैंने ड्राई फ्रूट्स भी यूज़ किए हैं ताकि जो है पेट वो भरा भरा सा रहे पूरा दिन। तो चलिए इस रेसिपी को बनाना स्टार्ट करते हैं। शायद आप लोग भी बनाते हो तो आप लोग कैसे बनाते हो मुझे ज़रूर से बताइएगा। ये देखिए मज़ेदार सी रेसिपी जो है सरगी की मेरी बन के रेडी हो गई है। तो इसके लिए बनाने के लिए सबसे पहले मैंने जो है वो ड्राई फ्रूट लिया है और उसे मैंने इस तरह से काट के रख लिया है और साथ में लिया है मैंने कंडेंस मिल्क। तो फ्राई पैन मैंने ले लिया है और सिर्फ एक गिलास दूध से ही मैं इस रेसिपी को बनाऊंगी। तो फ्राई पैन में मैंने ये दूध जो है वो डाल दिया है, साथ में ही इंडक्शन को ऑन कर लूँगी और अब इस दूध को मैं उबाल आने दूंगी। बस सबसे पहले हमें दूध को ही उबालना है, एक उबाल जो है वो इसमें आ जाना चाहिए। तो देखिए उबाल जो है वो दूध में आ गया है और अब जो है वो इंडक्शन को मैं बंद कर दूंगी और अब मैं इसमें डालूंगी दो चम्मच कंडेंस मिल्क के। तो ये वाला कंडेंस मिल्क जो है वो मैंने फ्रिज में रखा था, तो थोड़ा सा ये गाढ़ा हो गया है, तो मैंने इसलिए गरम गरम दूध में डालेंगे तो ये मेल्ट हो जाएगा। तो मैंने सिर्फ दो चम्मच ही डाले हैं और साथ में मैं चीनी का यूज़ जो है वो नहीं करूँगी। तो इंडक्शन मेरा ऑफ ही है और साथ में अब मैं इसको ऑन कर दूंगी और इसकी हीट जो है वो भी स्लो करके इसको अच्छी तरह से कंडेंस मिल्क को मैं इसमें मिक्स कर लूँगी। बस एक दो मिनट में ही ये कंडेंस मिल्क जो है वो गर्म दूध में घुल जाएगा। और साथ में अच्छे टेस्ट के लिए मैं इसमें थोड़े से ही धागे जो हैं वो केसर के डालूंगी इसमें मैं। और केसर डालने के साथ ही मैं फिर से इस दूध को एक दो उबाले जो है मैं इसमें आने दूंगी। और कंसिस्टेंसी जैसे ही इसकी ये देखिए गाढ़ी हो गई है। अच्छा, अब मैं इसमें यूज़ करूँगी ये रसगुल्ला। तो इसको कब यूज़ करना है मैं आगे आपको रेसिपी के साथ शेयर करूँगी। तो देखिए दूध भी जो है वो लगभग रबड़ी की तरह जो है वो बन चुका है। और अब देखिए मैं इसमें एक कटोरी जो है वो फैनियाँ डालूंगी। जितनी मैंने फैनियाँ ली हैं उतनी उतना ही मैं इसमें ड्राई फ्रूट जो है वो यूज़ करूँगी। तो देखिए जितनी फैनियाँ थी उतनी ही मैंने इसमें ड्राई फ्रूट जो है वो डाल दिया है। आप अपनी पसंद के हिसाब से आप ड्राई फ्रूट जो है वो डाल सकते हैं।
और अब मैं इसमें उबाल आने दूंगी अच्छी तरह से। फैनियाँ जो हैं वो अच्छी तरह से दूध के साथ मिक्स हो जाएं, सॉफ्ट हो जाएं। तो क्या आप भी इस तरह की स्वीट डिश बनाते हैं व्रत में, मुझे ज़रूर से बताइएगा। तो अब मैंने लिया है रसगुल्ला। अब हम इसे इन फैनियों को ठंडा करके खाएंगे। अगर आपने गर्म खाना हो तब भी आप इसमें गर्म भी रसगुल्ला डालकर खा सकते हैं और अगर आप चाहें तो गुलाब जामुन भी इसमें डाल सकते हैं। तो लीजिए, सरगी वाली स्वीट डिश जो है वो बन के रेडी हो गई है। मैं आपको सर्व करके दिखाती हूँ कितनी ही मज़ेदार बनी है। और आप सुबह सरगी में इसको अगर एक कटोरी खा लो तो पूरा दिन प्यास जो है वो नहीं लगती है और फैनियाँ खा के तो वैसे भी प्यास नहीं लगती है। तो कैसी लगी आपको मेरी रेसिपी ज़रूर से बताइएगा। और आप सबको कल के लिए सरगी की ढेर सारी मुबारकबाद और साथ में सभी को karva chauth की बहुत सारी मुबारकबाद। तो कैसी लगी आपको मेरी रेसिपी सरगी वाली ज़रूर से बताइएगा। तो क्या आप भी इस तरह से बनाते हैं तब भी मुझे आप ज़रूर से बताइएगा। और इसी के साथ मैं आ गई हूँ इस वीडियो के एंड पर और मैं मिलती हूँ आपसे फिर एक अच्छी सी रेसिपी के साथ। तब तक के लिए बाय बाय।